Hello friends, welcome to our channel. हम कर रहे हैं chapter number two business environment, वो है आपके FYBCom Commerce 1 subject में। एंड आज हम शुरू करेंगे lecture number eight. Seven lectures already हो चुके हैं, अगर आपने नहीं देखे हैं तो लिंक मिलेगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। एंड हम इस चैप्टर में पढ़ रहे हैं बिजनेस के इन्वायरमेंट के बारे में। हमने पढ़ा कि बिजनेस कभी सेपरेशन, आइसोलेशन में नहीं चल सकता, ठीक है। एनवायरनमेंट होना बहुत ज़रूरी है। अब ये एनवायरनमेंट इंटरनल भी हो सकता है, एक्सटर्नल भी हो सकता है। एंड अभी हमने जो टॉपिक शुरू किया है वो है इंटरनेशनल एनवायरनमेंट के बारे में, यानी कि कुछ बिजनेसेस ऐसे होते हैं जो ओवरसीज़ मार्केट में भी ऑपरेट होते हैं, ठीक है, एक्सपोर्ट इंपोर्ट का बिजनेस करते हैं। सो वहाँ पे इंटरनेशनल मार्केट जिसे हम कहेंगे, सो वहाँ पे क्या सिचुएशन चल रही है वो उस उन बिजनेसेस को बहुत ज़्यादा अफेक्ट करती है, ठीक है। सो अभी आज के टॉपिक में हम सबसे पहले शुरू करने वाले हैं चैलेंजेस के बारे में। Challenges in the international business environment, ठीक है, कि कोई बिजनेस है जो ओवरसीज मार्केट में ऑपरेट हो रहा है, सो उसके लिए कौन-कौन से चैलेंजेस होंगे। अभी ऑफ कोर्स लोकली हमारी कंट्री में कोई बिजनेस चल रहा है, सो एंड अगर वो ओवरसीज मार्केट में जा रहा है, सो ऑफ कोर्स दोनों के चैलेंजेस में भी डिफरेंस आ जाएगा, ठीक है। क्यों डिफरेंस आएगा? क्योंकि दूसरी कंट्री में अगर बिजनेस हो रहा है सो वहाँ पे कस्टमर्स अलग होंगे, वहाँ की गवर्नमेंट अलग होगी, वहाँ की सिचुएशन अलग होंगी। सो इस हिसाब से चैलेंजेस भी अलग से होने वाले हैं। सो अभी हम यहाँ पे पढ़ते हैं उन चैलेंजेस के बारे में। सो now सबसे पहला हम चैलेंज देखते हैं geopolitical uncertainty and trade war. Geopolitical uncertainty and trade wars. देखिए अभी जियोपॉलिटिकल यानी क्या कि जितने भी हम कहें कि कंट्रीज़ है अलग-अलग, उनका जो जोग्राफिकल एरिया है, सब सबकी पॉलिटिकल सिचुएशन जो होगी वहाँ पे अनसर्टनटी होगी, ठीक है। हम हमारी कंट्री की बात करें सो तो हम थोड़ा एक्सपेक्ट कर सकते हैं थोड़ी स्टेबिलिटी, या हम फ्यूचर के बारे में कुछ प्रेडिक्ट कर सकते हैं, लेकिन अगर हम ओवरसीज मार्केट में जा रहे हैं सो वहाँ पे जियोपॉलिटिकल अनसर्टनटी होने के चांसेस ज़्यादा होते हैं। And trade war, trade war यानी कि अलग-अलग कंट्रीज़ जो बिजनेस करती है आपस में, सो वहाँ पे ट्रेड वॉर चलते रहते हैं। सो ये सारी ची-, ये चीज़ें एक चैलेंज क्रिएट करती है बिजनेस के लिए।
So geopolitical tension, trade disputes, example US China trade war and protectionist measures create uncertainties for international business, affecting supply chain, investment decisions and market access conditions globally. देखिए अभी जियोपॉलिटिकल टेंशन्स यानी कि हम किसी कंट्री के साथ बिजनेस कर रहे हैं, मान लो हम हमारा बिजनेस है, किसी कंट्री के साथ बिजनेस चल रहा है, अभी उस बिजनेस करते समय हो सकता है कि वहाँ कुछ प्रॉब्लम हो गई, दो कंट्रीज़ के बीच में वॉर हो गई या कोई और प्रॉब्लम हो गई है, पॉलिटिकल सिचुएशन, जिसकी वजह से हमारा बिजनेस अफेक्ट हो सकता है। एंड दूसरा क्या, ट्रेड डिस्प्यूट्स। अब ये ट्रेड डिस्प्यूट्स का उन लोगों ने एग्जांपल दिया है, यूएस चाइना ट्रेड वॉर बहुत पहले हुआ था, फिर यूएस ने काफ़ी रिलैक्सेशन दे दिया चाइना के प्रोडक्ट्स के लिए। सो, वो भी सिचुएशन रही थी पहले ना, तो ये भी हो सकता है ट्रेड डिस्प्यूट्स हो सकते हैं दो कंट्रीज के बीच में। प्रोटेक्शनिस्ट मेजर्स, प्रोटेक्शनिस्ट मेजर किसी पर्टिकुलर कंट्री की गवर्नमेंट है वो क्या करेगी, प्रोटेक्शनिस्ट मेजर लेगी, यानी कि वो देखेगी कि उसकी कंट्री के लिए कोई इंपोर्ट या एक्सपोर्ट अगर हार्मफुल है किसी प्रोडक्ट का, तो वहाँ पे वो गवर्नमेंट क्या करेगी, प्रोटेक्शनिस्ट मेजर लेगी। यानी कि फॉर एग्जांपल गवर्नमेंट को ऐसे लगता है कि कोई पर्टिकुलर प्रोडक्ट का इंपोर्ट ज़्यादा हो रहा है एंड उसकी वजह से हमारी कंट्री की इंडस्ट्रीज़ को प्रॉब्लम हो सकती है, हमारी कंट्री के इंडस्ट्रीज़ डाउन हो सकती है, तो गवर्नमेंट क्या करेगी, उस इंपोर्ट पे ज़्यादा ड्यूटीज़ लगा दे दी ले लगाएगी, टैक्सेस लगाएगी, सो वो इंपोर्ट कम हो जाएगा। सो उन तरीक़ों से गवर्नमेंट क्या करती है, प्रोटेक्शनिस्ट मेजर्स लेती है, ठीक है। सो ये सारी चीज़ें जो होती है, जियोपॉलिटिकल टेंशन्स है, ट्रेड डिस्प्यूट्स, प्रोटेक्शनिस्ट मेजर्स लेती है गवर्नमेंट, तो ये सारी ही चीज़ें create uncertainties for international business, ठीक है। क्या होता है, इससे अनसर्टनटीज आती है ना, हम किसी कंट्री के साथ बिजनेस कर रहे हैं, उस कंट्री में एक्सपोर्ट कर रहे हैं हम हमारे प्रोडक्ट को, और वो गवर्नमेंट ने अचानक से ड्यूटीज़ टैक्सेस लगाना चालू कर दिया, बढ़ा दिया हमारे प्रोडक्ट पे, तो हमारा तो बिजनेस वहाँ अफेक्ट हो गया। सो ये सारी चीज़ें बिजनेस को अफेक्ट करती है, सप्लाई चेन को अफेक्ट करती है, इन्वेस्टमेंट डिसीजन को अफेक्ट करती है and market access conditions globally. जो भी बिजनेस अलग अलग मार्केट को एक्सेस कर रहा है, जहाँ पे वो ऑपरेट कर रहा है, सो उस मार्केट एक्सेस को भी अफेक्ट हो जाता है। सो ये फर्स्ट चैलेंज हो गया। Now next one is emerging market risk and volatility.
अभी emerging market present growth opportunities but also pose risk related to political instability, regulatory changes, currency fluctuation and economic vulnerabilities. अभी ये इमर्जिंग मार्केट रिस्क यानी क्या, ऐसी कंट्रीज़ के मार्केट, ऐसी कंट्रीज़ जो डेवलप स्टेज पे नहीं है, डेवलपिंग भी नहीं है, ठीक है, थोड़ा बैकवर्ड है, सो, वहाँ के मार्केट में ऑफकोर्स अपॉर्चुनिटी बिजनेसेस के लिए ज़्यादा होगी, लेकिन वहाँ पे रिस्क भी ज़्यादा होगा। क्यों ज़्यादा होगा? क्योंकि वहाँ पे पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी ज़्यादा होगी, जो कंट्रीज़ डेवलप नहीं है एकदम से, रेगुलेटरी चेंजेस होते रहेंगे, करेंसी करेंसी फ्लक्चुएशन होगा, ये सारी चीज़ें वहाँ पे होगी वैसे मार्केट्स में। सो, ये एक रिस्क है। Now firms must assess risk and adopt adaptive strategies to navigate dynamic market conditions in emerging economies. देखिए, अभी ऐसी सिचुएशन में फर्म्स यानी बिजनेसेस ने क्या करना है, असेस करना है रिस्क को। असेस करना है यानी इवेल्युएट करना है कि भाई जहाँ पे जिस मार्केट में हम एंटर होना चाहते हैं सो वहाँ पे किस तरह के रिस्क है, ठीक है, किस हद तक है, ज़्यादा है कम है, सारी चीज़ें असेस करनी है। एंड उसके बाद अडॉप्ट करना है अडेप्टिव स्ट्रेटजीज। अडेप्ट अडेप्टिव यानी कि किसी पर्टिकुलर सिचुएशन के साथ एडजस्ट हो जाना, ठीक है। सो वैसी अडेप्टिव स्ट्रेटजीज बनानी होगी बिजनेस ने ताकि वो इन चैलेंजेस को फेस कर सके। सो, ये रहा हमारा दूसरा challenge. Now third one is digital disruption and cyber threats. अभी आजकल बिजनेसेस में हम कहें कि काफ़ी सारी ई कॉमर्स सिस्टम आ गई है, ठीक है, डिजिटली बिजनेस काफ़ी आगे बढ़ गए हैं, काफ़ी सारी टेक्नोलॉजीज आ गई है, सो, उसी के साथ चैलेंजेस भी बढ़ गए हैं। So digital disruption and cyber cyber threats. Now rapid technological advancement and digital disruption pose challenges for business in adapting to digital transformation, cyber security threats, data privacy regulation and technological obsolescence. ठीक है, ये सारी चीज़ों में प्रॉब्लम आती। डिजिटल डिसरप्शन यानी कुछ डिजिटली तुम कुछ प्रोसेस कर रहे हो, ट्रांजैक्शन कर रहे हो, वहाँ पे बीच में प्रॉब्लम क्रिएट हो जाएगी, डिसरप्शन आ जाएगा। साइबर थ्रेट्स भी है, डेटा सिक्योरिटीज़ के इशू भी है। सो ये भी टेक्नोलॉजी एडवांस हो गई है, नो डाउट, उसका बेनिफिट मिल रहा है, लेकिन साथ ही साथ ये रिस्क भी चल रहे हैं। So investing in digital resilience and innovation capabilities is crucial for maintaining competitiveness in the digital era.
सो, यहाँ पे हमने सबसे पहले देखा कि चैलेंजेस क्या है इंटरनेशनल मार्केट में अगर आ, कोई जाना चाहता है कोई बिजनेस या इंटरनेशनल एनवायरनमेंट में क्या चैलेंज है हमने देखा। अभी हम नेक्स्ट देखते हैं अपॉर्चुनिटीज़। ठीक है, चैलेंज है नो डाउट, लेकिन साथ ही अपॉर्चुनिटीज़ भी तो है। Opportunities in the international business environment. ठीक है, हम कहते हैं कि बिजनेस और रिस्क साथ साथ में ही रहते हैं। ठीक है, विदाउट रिस्क बिजनेस नहीं हो सकता। सो, ठीक है, रिस्क है, चैलेंज है, हम मना नहीं कर रहे, लेकिन वहाँ पे भी कहीं ना कहीं अपॉर्चुनिटी ढूंढनी होगी बिजनेसेस ने। ठीक है, तभी जाके वो ग्रो कर पाएंगे। सो, वो अपॉर्चुनिटीज़ क्या होंगी? So first one is market expansion and globalization. Market expansion यानी मार्केट बढ़ाना एंड ग्लोबलाइजेशन करना। ग्लोबलाइजेशन यानी हम हमारे ही जोग्राफिकल लिमिट में रिस्ट्रिक्टेड नहीं है। अभी आजकल तो ग्लोबली कोई भी कंट्री से कोई भी कंट्री के साथ बाइंग सेलिंग हो सकता है, ट्रेड हो सकता है, तो ग्लोबलाइजेशन आ गया है। So now global market offer markets offer opportunities for firms to expand customer bases, diversify revenue streams and tap into emerging market growth. देखिए, ग्लोबल मार्केट क्या करता है, अपॉर्चुनिटी देता है बिजनेस को टू एक्सपांड कस्टमर बेस। ठीक है, पहले हम एक ही कंट्री के साथ ट्रांजैक्शन करते थे, ट्रेड करते थे, हम आ, और भी कंट्रीज़ में जाके ट्राई कर सकते हैं। सो हमारा कस्टमर बेस हम बढ़ा सकते हैं, एक्सपांड कर सकते हैं, डाइवर्सिफाई रेवेन्यू स्ट्रीम, हमारे रेवेन्यू जिन तरीक़ों से हो रहा है सो उन्हें हम चेंज भी कर सकते हैं, डाइवर्सिफाई भी कर सकते हैं and tap into emerging market growth. ठीक है, जो इमर्जिंग मार्केट है, नए नए मार्केट अवेलेबल हो रहे हैं, सो वहाँ पे एंटर हो सकते हैं। सो ये सारी अपॉर्चुनिटीज़ मिल रही है ग्लोबल मार्केट में। Strategic market entry strategies, joint venture, merger, acquisition facilitate market penetration and competitive positioning in new geographies. अभी स्ट्रेटेजिक मार्केट एंट्री यानी कि जब भी कोई बिजनेस ओवरसीज मार्केट में एंटर हो रहा है सो वो आ, किन तरीके से हो सकता है। एक तो जॉइंट वेंचर कर सकता है वहाँ के किसी बिजनेस के साथ, ठीक है, जो टेम्परेरी पार्टनरशिप होगी। मर्जर कर सकता है, यहाँ की कंपनी फॉरेन कंपनी के साथ मर्ज करेगी या फॉरेन कंपनी हमारी कंपनी के साथ। एक्विजिशन हो सकता है, ठीक है, वहाँ के बिजनेस को एक्वायर कर लिया हमारे बिजनेस ने, तो ये सारी चीज़ें हो सकती है। स्ट्रेटेजिक मार्केट एंट्री हो जाएगी।
इससे क्या होने वाला है? Facilitate market penetration and competitive positioning. अभी इससे बिजनेस क्या कर पाएगा, अच्छे से दूसरे मार्केट में एंटर हो पाएगा एंड कंपटीशन में भी आगे निकल पाएगा। सो, ये रही हमारी first opportunity, market expansion and globalization. Now next is innovation and technological advancement. Innovation, कुछ नया, हम कहें कि कुछ नया आना, ठीक है, जैसे प्रोडक्ट में कुछ नया आता है, टेक्नोलॉजी में कुछ नया आता है, आ, कुछ कोई प्रोडक्शन मेथड में कुछ नया आता है, इनोवेशन होना। एंड टेक्नोलॉजिकल एडवांसमेंट, टेक्नोलॉजी भी एडवांस हो चुकी है आजकल। सो, ये भी एक अपॉर्चुनिटी है। Invention, sorry innovations in technology, product service development, business model enable firm to create new market opportunities, enhance operational efficiencies and deliver value added solution to global customers. ठीक है, ये सारी चीज़ों में इनोवेशन आते हैं। अगर टेक्नोलॉजी में आया, प्रोडक्ट या सर्विस डेवलपमेंट में आया, बिजनेस मॉडल्स में आया, जिस तरीके से बिजनेस चल रहा है, जो भी सिस्टम से जो मॉडल है उसका, उसमें कुछ नया हुआ, तो अभी उससे क्या होता है, नई मार्केट अपॉर्चुनिटी मिलती है बिजनेस को एंड ऑपरेशनल एफिशिएंसीज भी बढ़ती है। ऑपरेशनल एफिशिएंसी यानी कि पहले बिजनेस जिस uh, जो आउटपुट देता था, अभी उसमें एफिशिएंसी आ गई, अभी वही रिसोर्सेज यूज़ करके वो ज़्यादा आउटपुट दे सकता है। So and deliver value added solution to global customer, global customer को भी वो अच्छे से सेटिस्फाई कर पाएगा, सर्विस दे पाएगा। सो ना embracing motive innovation fosters competitiveness and sustains long-term growth in the international market place. Now, ये हो गई हमारी second opportunity. And now last one is sustainability and corporate responsibility. Sustainability and corporate responsibility. देखिए सस्टेनेबिलिटी यानी कि क्या, कि अभी बिजनेसेस जो चल रहे हैं, सो हमें पता है कि बिजनेस इसको इनपुट रिक्वायर्ड होता है। अभी वो इनपुट उन्हें मिलेगा सोसाइटी से, ठीक है, एनवायरनमेंट से मिलेगा। एंड उसके बाद उनका जो आउटपुट आया है वो उन्हें सोसाइटी में यानी कस्टमर को बेचना है। एंड दूसरा, at the time of production काफ़ी सारा वेस्ट जनरेट होगा, ठीक है, वो वेस्ट सही तरीके से डिस्पोज होना चाहिए। एयर पोल्यूशन होता है, नॉइज़ पोल्यूशन होता है, वाटर पोल्यूशन होता है, ये सारी चीज़ें भी होती है। सो, अभी पहले एनवायरनमेंट के बारे में काफ़ी चीज़ें सोची नहीं गई थी कि भाई एनवायरनमेंट को बिजनेसेस की वजह से नुकसान हो रहा है, लेकिन अभी ये सारी चीज़ें सोची जा रही है क्योंकि ग्लोबली काफ़ी सारी प्रॉब्लम अराइज हो रही है एनवायरनमेंट के लिए। सो, अभी सस्टेनेबिलिटी का मतलब क्या हो जाएगा कि बिजनेस ने इस तरीके से ऑपरेट होना है कि वो बहुत मिनिमम हार्म पहुंचाए एनवायरनमेंट को, ठीक है। ज़्यादा से ज़्यादा वेस्ट जनरेट ना करे, वेस्ट को सही से डिस्पोज कर दे, ज़्यादा पॉल्यूशन नहीं होना चाहिए, रिसोर्सेज को अच्छे से यूज़ करना है, ठीक है। ये सारी चीज़ें को हम कहेंगे कि सस्टेनेबल बिजनेस है। सो, अभी देखिए, embracing sustainability initiatives, green technologies and corporate responsibility practices enhance brand reputation, attract environmentally conscious consumer investors and comply with regulatory standards, ठीक है। तो अभी यहाँ पे क्या हो रहा है, देखिए बिजनेसेस इनिशिएटिव ले रहे हैं कि वो सस्टेनेबल बिजनेस करें, ग्रीन टेक्नोलॉजीज आ रही है। अभी काफ़ी सारे बिजनेस ऐसे होते हैं, हम कहें कि पेपरलेस होने की ट्राई करते हैं, ठीक है, कि वहाँ पे पेपरलेस यानी बहुत कम से कम डॉक्यूमेंटेशन हो, तो इसका मतलब क्या, कोई रिसोर्सेस है जिसे हम सेव कर रहे हैं, उसे ज़्यादा वेस्ट नहीं कर रहे, सो पेपरलेस हो सकते हैं। ऐसे ही हम हम कहें कि वेस्टेज कम होने का कोई इंडस्ट्रीज़ का ट्राई करती है, रिसाइकलिंग का ट्राई करती है, कोई कंपनीज पैकेजिंग ऐसा बनाती है जो पैकेजिंग रीयूज़ हो सके, ठीक है। वैसी काफ़ी सारे इनिशिएटिव्स अभी कंपनीज ले रही है, सो उसे हम कहेंगे ग्रीन टेक्नोलॉजीज़। सो नाउ ये ग्रीन टेक्नोलॉजीज़ का कॉन्सेप्ट अभी बहुत चल रहा है एंड कॉरपोरेट रिस्पॉन्सिबिलिटी भी एक बिजनेस के लिए होती है कि वो एनवायरनमेंट का ध्यान रखे। So now leading in sustainability drives competitive advantage and fosters long term business resilience in global economy. अभी ऐसे जो बिजनेसेस है जो सस्टेनेबिलिटी का ध्यान रखते हैं, एनवायरनमेंट का ध्यान रखते हैं, सो वैसे बिजनेसेस लॉन्ग टर्म के लिए टिक सकते हैं, ठीक है। कस्टमर्स के माइंड में, स्टेक होल्डर्स के माइंड में बहुत अच्छी इंप्रेशन हो जाती है ऐसे बिजनेसेस के लिए। सो, ये हो गए हमारे अपॉर्चुनिटीज़, हमने देख ली कि कौन-कौन सी अपॉर्चुनिटीज़ है इंटरनेशनल एनवायरनमेंट में। सो नाउ अभी हम जाते हैं नेक्स्ट टॉपिक पे, that is current trends in the world.
अभी हमारे वर्ल्ड में क्या-क्या ट्रेंड चल रहा है, इन इंटरनेशनल एनवायरनमेंट क्या-क्या ट्रेंड चल रहा है वो देखते हैं हम। So the world of business is undergoing rapid transformation driven by technological advancement, shifting consumer behavior, sustainability imperatives, geopolitical dynamics, ev-, evolving workplace trends. ठीक है, अभी, अभी के बिजनेसेस में ये सारे कॉन्सेप्ट बहुत अच्छे से इन्वॉल्व हो गए हैं। कौन से कौन से? टेक्नोलॉजिकल एडवांसमेंट, टेक्नोलॉजिकल एडवांसमेंट हो गया है। पहले जिन तरीक़ों से बिजनेस चलते थे, जिन मेथड्स से चलते थे, अभी वैसे नहीं चलते हैं। ठीक है, कोई चीज़ों का प्रोडक्शन पहले जैसे होता था अभी वैसे नहीं होता। अभी तो मशीनरी यूज़ करके बहुत, अ, अच्छे से फटाफट से काम हो जाता है। ठीक है, पहले लेबर इंटेंसिव थी, अ, चीज़ें होती थी, ज़्यादा इंसानों का यूज़ करके, अभी मशीन ज़्यादा यूज़ होते हैं। टेक्नोलॉजिकल एडवांसमेंट आ गया है। शिफ्टिंग कंज्यूमर बिहेवियर्स, कंज्यूमर्स की डिमांड, उनकी नीड्स अभी चेंज हो गई है। ठीक है, पहले जिन तरीके जिस जैसा कस्टमर्स का बिहेवियर था, अभी उनका बिहेवियर ऐसा नहीं है। Now next is sustainability imperative. Sustainability जो हमने अभी थोड़ी देर पहले ही पढ़ा, व्हाट इज सस्टेनेबिलिटी, कि भाई इन्वायरमेंट का ध्यान रखना है। ठीक है, बिजनेस ऐसे करना है कि इन्वायरमेंट को कम से कम नुकसान पहुंचे। So and next is geopolitical dynamics, यानी कि ओवरसीज मार्केट के साथ अगर बिजनेस चल रहा है सो उस मार्केट में, अ, जिस भी कंट्री के साथ बिजनेस चल रहा है फॉर एग्जांपल, सो वहाँ की पॉलिटिकल सिचुएशन चेंज हो सकती है। ठीक है, geopolitical dynamics and evolving workplace trends. पहले जिस तरीके से लोग काम करते थे एंड अभी करते हैं उसमें काफ़ी सिचुएशन चेंज हो गई है। ठीक है, आफ्टर लॉकडाउन तो अभी, अ, तो सिस्टम काफ़ी काम करने का चेंज हो गया है। So evolving workplace trend, now businesses must adapt to this changes. Businesses ने क्या करना होगा, अडेप्ट करना होगा, यानी खुद को एडजस्ट करना होगा इन सारे चेंजेस के साथ। एम्ब्रेस इनोवेशन, इनोवेशन लाना होगा बिजनेस में। Prioritize sustainability and navigate geopolitical uncertainties to achieve long term growth, resilience and competitive advantage in the global marketplace. ठीक है, यानी वो लोग कहना चाहते हैं कि ये सारे जो कॉन्सेप्ट अभी के वर्ल्ड में आए हुए हैं, तो बिजनेसेस ने इन सारी चीज़ों को ध्यान में रख के काम करना होगा। बिजनेस ने, बिजनेस ने इनोवेशन भी लाना है खुद के बिजनेस में, प्रोडक्ट में, टेक्नोलॉजी में, वो भी लाओ, सस्टेनेबिलिटी का भी ध्यान रखो, वर्क प्लेस ट्रेंड भी देखो। ठीक है, वो सारी ही चीज़ें करनी होगी। Now By embracing digital transformation, by embracing digital transformation, sustainability initiatives, inclusive practices and strategic partnership, businesses can thrive amidst evolving trends and contribute to sustainable economic development, social progress and environment stewardship globally. के ये सारी चीज़ें स्ट्रेटेजिकली करनी होगी बिजनेसेस ने। ना अभी नेक्स्ट हम देखें, to provide To provide a comprehensive overview of current trends in the world of business, we will explore, ex-, explore various facets including technological advancement, shifts in consumer behavior, sustainability initiative, geopolitical dynamics and the evolving workplace environment. ठीक है, ये सारी चीज़ें अभी हम आगे के टॉपिक्स में इन डिटेल पढ़ेंगे। Now these trends are shaping the global business landscape, influencing strategies, operations and competitiveness across the industries. ठीक है, ये सारे ही जो ट्रेंड्स चल रहे हैं, जो अभी के वर्ल्ड में चेंज हुए हैं, इन सारी चीज़ों से ही डिसाइड होगा कि बिजनेस किस तरीके से चलेगा, अ, कितना कस्टमर वो कवर कर पाएगा। ठीक है, चलिए अभी हम नेक्स्ट टॉपिक करते हैं, that is technological advancements and digital transformation. Technological advancement and digital transformation. Now अभी यहाँ पे, अ, technological advancement, uh, current world trend चल रहा है, वो हमने देखा इसके पहले टॉपिक में। लेकिन अभी इन डिटेल अगर करें तो यहाँ टेक्नोलॉजिकल एडवांसमेंट में सबसे पहला है artificial intelligence and machine learning. Artificial intelligence and machine learning. अभी मशीन लर्निंग की अगर हम बात करें सो अभी, अ, मोस्टली काफ़ी सारे बिजनेसेस, मोस्टली, अ, काफ़ी सारे जो प्रोडक्शंस चलते हैं बिजनेस में, वो कैसे हो गए हैं, मशीन लर्निंग हम कह सकते हैं कि, अ, थ्रू मशीन्स होते हैं या कंप्यूटराइज प्रोग्राम सेट किया जाता है, उसके मशीन लर्निंग के बेस पे कोई भी काम हो सकता है। ठीक है, एंड दूसरा आता है आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस। अभी ये जो मशीन लर्निंग है वो आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का एक पार्ट है, लेकिन आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस एक बहुत बड़ा कॉन्सेप्ट है। सो, वहाँ पे क्या होना है कि, अ, जिस तरीके से इंसान अपनी इंटेलिजेंस लगाता है कुछ प्रॉब्लम सॉल्विंग में या कुछ काम करने में, वैसे ही, अ, वही काम आर्टिफिशियली करवाया जाएगा थ्रू मशीन्स। ठीक है, सो उसके ज़रिए, अ, ऐसी प्रॉब्लम सॉल्व की जाएगी जहाँ पे इंटेलिजेंस की ज़रूरत हो। So now, uh, AI and machine learning are revolutionizing business operations by automating task, Predicting consumer behavior, optimizing supply chain and enhancing decision making process. अभी ये जो आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस है एंड मशीन लर्निंग है, इसके ज़रिए क्या हो गया है, काफ़ी सारे टास्क ऐसे हैं जो ऑटोमाइज हो गए हैं, मैन्युअली करने की ज़रूरत नहीं है। प्रेडिक्टिंग कंज्यूमर बिहेवियर, कुछ डेटा होगा जिसको एनालाइज करके कंज्यूमर बिहेवियर प्रेडिक्ट किया जा सकता है। Optimizing supply chain and enhancing decision making process, decision making भी यहाँ पे हो सकता है। एप्लीकेशंस इंक्लूड, अभी किस तरीके कौन कौन से एप्लीकेशन हेल्प करेंगे। So application include chatbots, predictive analytics, personalise marketing and autonomous system. ठीक है, सो ये आ, सबसे पहला हम कहें कि कुछ चेंज है technological advancement and digital transformation में। Next is big data and analytics. Big data and analytics. Now proliferation of data from digital interaction and Internet of Things devices enables business to attract actionable insights for strategic decision making, consumer segmentation, operational efficiency and personalized customer expectation experiences. Sorry. So now अभी यहाँ पे कैसा है, big data and analytics. Businesses क्या करते हैं, हमेशा काफ़ी सारा डेटा कलेक्ट करके उन्हें उसे एनालाइज करके फिर वो लोग क्या करते हैं कि डिसीजन मेकिंग करते हैं। नॉर्मल ऐसे होता है बिजनेस में, ठीक है। अभी यहाँ पे क्या होना है कि भाई ये जो डिजिटल इंटरेक्शन होते हैं, कस्टमर के साथ डिजिटल इंटरेक्शन होते हैं, inter internet of things devices होते हैं, ठीक है, यानी कि ऐसे डिवाइसेस जो फिज़िकली कुछ चीज़ों के साथ, फिज़िकल चीज़ों के साथ कुछ सेंसर्स अटैच किए जाएंगे जिसके थ्रू डेटा मिलेगा बिजनेसेस को। अभी इसके हम एग्जांपल कहें तो लेट्स से अभी जो स्कूटर रहता है उसमें uh, रहता है सेंसर, ठीक है, uh, या फिर कोई भी जैसे कि स्मार्ट होम डिवाइसेस रहते हैं, ठीक है, कि हम घर पे नहीं है फिर भी हम उसे कंट्रोल कर सकते हैं। सो, उसे हम इंटरनेट ऑफ थिंग्स वैसी चीज़ों को कह सकते हैं, यानी कि फिज़िकल थिंग्स के साथ आ, कुछ सेंसर्स अटैच है जिसके ज़रिए इंफॉर्मेशन मिलेगा बिजनेसेस को। सो, वो सारे जो इंफॉर्मेशन मिलेंगे बिजनेसेस को, उसके ज़रिए बिजनेसेस क्या कर सकते हैं, स्ट्रेटेजिक डिसीजन मेकिंग कर सकते हैं। टाइम सेव हो जाएगा ना बिजनेसेस का, कस्टमर सेगमेंटेशन कर सकते हैं, ऑपरेशनल एफिशिएंसी बढ़ जाएगी, पर्सनलाइज कस्टमर एक्सपीरियंसेस भी उन्हें जानने मिलेगा। Now next is blockchain technology.
Now blockchain technology offers decentralized and secure transaction system facilitating transparency, traceability and efficiency in supply chains. Financial transaction, example cryptocurrencies, smart contracts and digital identity verification. अब ये ब्लॉकचेन के ज़रिए क्या होगा कि एक ही जगह पे अल-, अलग-अलग जगहों से इंफॉर्मेशन एक ही जगह पे अवेलेबल हो जाएगी बिजनेसेस के लिए, ठीक है। जैसे कि हम ये क्रिप्टो करेंसी का एग्जांपल ले तो क्रिप्टो करेंसी का कौन सी जगह पे कितना, अ, ट्रांजैक्शन हुआ है वो उसे एक ही लेजर में पता चल जाएगा, एक ही जगह से इंफॉर्मेशन मिल जाएगी। सो उसे हम ब्लॉकचेन टेक्नोलॉजी बोल सकते हैं। सो अभी उसके ज़रिए क्या होगा, एक तो इंफॉर्मेशन की ट्रांसपेरेंसी रहेगी, ट्रेसेबिलिटी रहेगी, ठीक है। सो ये सारी चीज़ें बिजनेसेस को हेल्प करेगी स्ट्रेटेजिक डिसीजन मेकिंग में। Now next is internet of things. देखिए अभी ये आ गया internet of things. IoT connects devices and collects real-time data, enabling remote monitoring, predictive maintenance, smart logistics and personalized customer experiences. ठीक है, ये जो इंटरनेट ऑफ थिंग्स है उससे रियल टाइम डेटा मिलता रहेगा बिजनेसेस को, बिजनेसेस का टाइम भी बचेगा, ट्रांसफर, अ, ट्रांसपेरेंसी रहेगी इंफॉर्मेशन में, करेक्ट डेटा मिलेगा without mistake. Now industries like manufacturing, health care and retail benefit from IoT application. ये सारे फील्ड में, अ, इंटरनेट ऑफ थिंग IoT बहुत यूजफुल रहा है। Now next is 5G technology. The roll out of 5G networks promises faster data transmission, lower latency यानी कि डिले कम होगा, greater connectivity, revolutionizing industries such as autonomous vehicles, augmented reality, virtual reality and remote workplace, uh, remote work capabilities. ये सारी चीज़ें पॉसिबल है थ्रू 5G technology, ठीक है। उसकी वजह से क्या हो रहा है, ट्रांस-, डेटा ट्रांसमिशन फास्टर हो गया है, कनेक्टिविटी अच्छी हो गई, लोअर लेटेंसी यानी कि डिले नहीं हो रहा है डेटा ट्रांसफॉर्मेशन में। सो ये सारी ही चीज़ें, अ, हेल्पफुल हो रही है बिजनेसेस के लिए। सो स्टूडेंट्स अभी यहाँ पे हमने, अ, कुछ टॉपिक्स पढ़ लिए आज के, ठीक है, एंड टेक्नोलॉजिकल एडवांसमेंट के बारे में भी पढ़ लिया। अभी हम नेक्स्ट लेक्चर में करेंगे shifts in consumer behaviour and market trends, ठीक है, वो टॉपिक हम करेंगे नेक्स्ट लेक्चर में। तो मिलते हैं वहाँ पे। Thank you so much everyone.